बॉलिवुड अपने आप बहुत बड़ी दुनिया है यहां है स्टार अपने अपने स्टाइल से जाना जाता है कई ऐसे भी आक्टर और अक्रिस हैं जो की अपने लाइफ स्टाइल से कभी समझोता ही नहीं करतें पर्दे पार इन स्टार्स के लाखो करोडो फैंस होते हैं और ये फैंस उन्हें पर्दे पार ही देखकर अपना रोल मॉडल बना लेते हैं लेकिन पर्दे के पीछे की दुनिया में स्टार्स का डेली रूटीन क्या है यह कोई नहीं जानता ऐसे में बॉलिवुड के कई ऐसे स्टार्स हैं जो नशे को अपनी आदत में शुमार कर अपना करियर खत्म कर चुके हैं लेकिन इन में से कुछ ऐसे भी हैं जिन्होंने समय रहते खुद को बचा लिया तो दोस्तों चलिए जानते हैं इन कलाकारों के बारे में जो इस चकाचौंद भरी दुनिया में अपने आपको नशे में चूर करने से नहीं बचा सके संजय दद इस कड़ी में सबसे पहले नाम आता है बॉलिवुड के संजु बाबा यानि की संजय दद का बता दे कि संजय दद तकरीबन 12 साल तक ड्रग्स के नशे में डूबे रहें इसके बाद उनके पिता आक्टर सुनील दद उनका नशा चुडवाने के लिए अमेरिका ले गए अमेरिका में संजय की नशे करने की आदत लगभग छूट गई लेकिन आज भी वे नॉर्मल स्मोकिंग करते नजर आते हैं रनबीर कपूर अलिवुड के चॉकलिटी बॉय और चौमिंग अक्टर रनबीर कपूर का नाम भी इस लिस्ट में शामिल होता है रनबीर कपूर को शूटिंग के दौरान स्मोक करते अक्सर देखा जाता है यहाँ तक कि उन्होंने खुद ये बताया कि वे एक्टिंग स्कूल में पढ़ने के दौरान से ही स्मोकिंग कर रही हैं स्मोकिंग तो नॉर्मल सी बात है लेकिन आक्टर को ड्रग्स लेने की आदत पड़ गई थी जुस वज़े से उन्हें फिल्मों में काम मिल नाम बंद हो गया था जुसके बाद इन्होंने अपने आप पर कंट्रोल किया और ड्रग्स की बुरी लत को छोड़ दिया हनी सेंग एक समाई था जब बच्चे बच्चे की जुबा पर यो यो हनी सेंग रटा हुआ था लेकिन अब ये नाम गुमनामी के अंधेरे में कहीं खोसा गया है एके करोडों लोगों को अपना फैंज बनाने वाले हनी सेंग नशे की हालत में खुद को भूल बैठे हैं लेक इसमें डिरेक्टर्स की लिस्ट का जाना माना नाम महिश भट भी नशे के इतने आदी हो गए थे कि घर में उनके पास कोई भी बैठना नहीं चाहता था महिश ने भी अपनी इस आदत को छोड़ने की वज़ा बताई उन्होंने बताय कि उनकी बेटी शाहीन उनके पास बै असफलता की बाढ़ला दी आज बॉलिवुड से फरदीन खान का नाम गायब हो चुका है बता दे कि साल 2001 में कोकीन मामले में उन्हें मुंबई से गिरफतार भी किया गया था उसके बाद आज उनके बारे में अच्छे से किसी को भी नहीं पता कि वे कहा हैं और अब क्या कर रही हैं सल्मान खान बॉलिवुड के दबंग खान के तो बहुत से किस्से हैं एक्टर अक्सर शराब के नशे में धुत नजर आते हैं वही सल्मान खान का साल 2002 में ड्रिंक एंड ड्राइव का मामला काफी सुर्ख्यों में रहा था इस मामले में उन पर केस भी दर्ज हो अक्टर रनवीर कपूर पर हात उठा लिया था। उस वक्त रनवीर कपूर फिल्मों में नहीं आए थे इतना ही नहीं बल्कि सल्मान खान के और भी कई किस्से हैं शराब के नशे में शुय रॉय के घर जाना उन्हें परिशान करना हिंसक हो जाना इस तरह के नजारे उर भ खबरों को जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें